हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग मैं हर संकर कमार आप लोग को हरी संकर यूट्यूब चनल में स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों के लिए बिहार जिविका का जो एसी का जो कंडिडेट था उसमें जो परण परस्नल इंटर्व्यू में जो पूछे जाने वाले फरस्न थे मोखिक और टॉप डस क्वेस्चन उसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ अगर फिलाल आप लोग इस वीडियो को पहली पर है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बिल एकन को प्रेस कर दे ताकि इसी तरह का टॉप कुश्चन और इसी तरह का नए नए वीडियो मिलता रहेगा तो सबसे पहले मैं आप लोग उससे गुजारिस करना चाहता हूँ कि आप लोग एक पैन ले ले और एक जो होता है कॉपी, नोटबुक और अन्तियार कर ले और कुश्चन को लिखना प्राराम करे तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि इंटर्व्यू परशनल लिया गया था, एसी में लिया जा रहा है और यहां आप लोगों को 27 तारिक जो शुरुबात हुआ था, विलेज इंटर्शिप का डेट और 28 जो आज है, उसका प्रशनल इंटर्व्यू में पूछे जाने वाले प्रशन है तो सबसे पहले आप लोगों को वहां पे जो पूछा गया था, कंडिडेट से, कि जीवी का क्या है, जीवी का के बारे में क्या जानकारी है आपको तो जैसे कि आप लोगों को मेरे दोस्तों पता होगा, कि बिहार सरकार का चलाया गया जीवी को पारजन के अंतरगत या एक जीवी का परियोजना चलाया गया और या एक गरीबों को आर्थिक इस्तिती मजबूत करने के लिए सरकार का या परियोजना चलाया गया है और दुसरा सवाल था कि आपको जो जीवीका में जो सेलरी मिलता है AC के लिए अभी 19,500 है क्या इसमें आपका घर का परिवार का मेंटनेस हो पाएगा तो आप लोग को जवाब देना है प्रेशनल इंटर्व्यू के रूप में कि सर जो ने बिहार सरकार का पहल चलाया गया और जीवीका के अंतरगत जो ये डिरेक्टर है उसके द्वारा जो यहाँ पे मांदे फिक्स किया गया है वो हम लोगों के लिए एक बहुत समांजनक मां कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है और आपका पढ़ाई जारी है या नहीं है तो आप लोग पूछिए कि यह क्यों बोला गया क्योंकि हम अधिकतर हम भी अधिकतर लगभग इंटर्व्यू दे चुके हैं परस्टनल इंटर्व्यू जिसमें अधिकतर सवाल यह उठता है क कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है वह तो आपका देख लेता है क्या कहते हैं बयोड़ाटा से लेकिन फिर भी पूछता है और वह पता कर ले सकता है उससे कि आपके जो मोखिक प्रशन में कि कि आप उसके लाइक है या नहीं है और आपका पढ़ाई चल रहा है कि नहीं च चांस मिलता है 95-75% मान के चलिए नहीं भी 25% अनुमान लगाया जाता है क्योंकि वो यह समझता है कि जीवी का एक बिहार सरकार का 3 साल का कॉंटेक्ट वेसिस पे है और 3 साल के बाद आपको हटा भी सकता है लेकिन जब तक बिहार सरकार का जीवी का चलता है तब तक आपका नोकरी सुख्षित है वहां पे जवाब आप लोग को देना है कि सर अगर आपका पढ़ाई खत्म हो गया तो वहां बोलना है कि सर मेरा पढ अचा गया कि आप मैरेड है या अनमैरेड है मेरे दोस्तों मैरेड और अनमैरेड में बहुत फर्क है अनमैरेड ए स्टुडेंट को अगर नोकरी सरकार देती है तो वह उस नोकरी को दुसरे जव जाने में छोड़ भी सकता है और लापरवाही करता है और जो मैरेड है उसक पैसे की सक्त जरूरत होती है तो इसलिए वह उस नोकरी को करना चाहता है तो जवाब देना है कि सर इस नोकरी को करने के लिए हमको जरूरत है हमरे घर परिवार को देखना है बाल बच्चे का पढ़ाई करना है अपना भी मेंटनेश करना है और इससे घर परिवार भी चल सकत इसलिए इस नोकरी को हम करना चाहते हैं तिसरा सवाल कि जिविका स्वेंग सहता समू के बारे में आप क्या जानते हैं पाचमा सवाल था और तो आपको बताना है कि जिविका समू जो दिदी है वो आपको 10 से 12 दिदी मिला कर एक समू बनाया जाता है और उस समू में 7 रोज में बैठक होता है सपताहिक बैठक होता है और परतेक दिदी 10 रुपए बचत करती है और मासिक जो होता है वो हरीन लेन देन करता है और जो सीम दिदी होते हैं उस समू का परतेक सपताहिक लेखा जोखा करता है चठा सवाल था कि समु में RF कारीन कितना आता है और RF का फंड का पैशा किसको वापिस करना पड़ता है मेरे दोस्तों RF का पैशा का फंड किसी भीयो किसी CLF और नहीं तो डिस्टिक कहीं भी वापिस ने करना पड़ता है सरकार एक पुरुत्साहिक रासी के अंतरगत 15,001 S.A.G. को दिया जाता है उसका ब्याज और मुल्धन उसी S.A.G. में रहता है जिस S.A.G. में 10 दिदी मिटिंग करके वह पैसे को आयात निर्यात और अपने रूप में चलाते हैं गुमाते फिराते हैं और आपको सात्मा सवाल था कि ग्राम संगठन कितने समु को मिला के बनाया जाता है और ग्राम संगठन बनाने का क्या उद्देश है तो ग्राम संगठन तो कम से कम आपको 8 S.A.G. का बनता है उपर आपको 15 S.A.G. ले ले लेकिन गराम संगठन बनाने का उद्देश आपको जानना पड़ेगा गराम संगठन बनाने का उद्देश यह है कि S.A.G. एक छोटा संगठन हुआ छोटी जरूरतों को आप S.A.G. से पैसा लेके दिदी को दे सकते हैं और पूरा कर सकते हैं लेकिन बड़ी जरुरत होने के बाद आपको एक गराम संगठन की जरुरत परता है और वहाँ पे 10 S.A.G. 15 S.A.G. के दिदी बढ़ते हैं एक नहीं 10 की बाते वहाँ पे सुनी जाती है इसलिए हमको गराम संगठन बनाना अति आवसक है और सीसी को आठमा सबाल था कि सीसी का काम क्या होता है क्यमिनिटी कोडिनेटर सीसी का काम होता है फिल्ड में जो सी एम है उसको मोबलाज करना और उसकी कारभार को देखना कि किस तरह से चला रहे हैं रिपोर्ट सही समय से जमा करवाना, उसकी रिपोर्ट को लेना, उसकी अधूरी जानकारी को पुल रूप से ट्रेनिंग देना, ये आप लोग की टॉप कोश्चन था आठमा सवाल था, कि जिविका आपको क्यों नोकरी देगा, तो बताना है सर, जिविका में कुछ सीट और कुछ वेकेंसियां, कुछ पद के लिए खाली था और उस चीज के लिए आपको जरूरत था, कि इस चीज के लिए हमको वेकेंसिय निकाला जाए, तो इसलिए हमें आप नोकरी दे रहे हैं इस पद के लिए, और आप मेरे क्वालिफिकेशन को देखते हुए, और इस नोकरी को करना हमको जरूरत था, इसलिए हम इस नोकरी को join किये नम्मा परश्ल था ग्राम संगठन का मिटिंग कितने दिनों पे किया जाता है ग्राम संगठन का मिटिंग मेहने में एक बार किया जाता है उसमें किस तरह का फंड आता है RF का फंड आता है 50,000 FSF का फंड आता है केटेगरी बायज और ST को देखते हुए आज कल 1,00,000 दिया जाता है VO में आता है वही समान डिप में जाता है CIF का पैसा SAG में और दसमा सवाल था कि 1 SAG में 2 दिदी को पैसे के चलते लडाई हो गया 1 SAG में 2 दिदी को पैसे के चलते लडाई हो गया उस पिरियड में आपका दाइत्व क्या बनता है और आप किस तरह से मोबलाईज किजिएगा क्या आप अपने खुद से हैंडिल किजिएगा या आप अपने सिनिया प्राधिकारी को बताईएगा नहीं इसका जवाब आपको खुंद ढूंडना पड़ेगा वहाँ पे बताना है सर नहीं पहले तो हम दोनों दिदी का आपस में बात सुनेंगे और दस दिदी है उस दिदी को जवाब देना पड़ेगा और उसी दिदी से हम पूछेंगे कि किस दिदी को पैसे की सक्त जरूरत पहले है तो जिसके घर में बिमारी है कोई भी आपको फंड हो गया सादी विवा है उसीज के लिए पैसा उसको देना अधर काम के लिए दुसरे को पैसा पहले बाद में देना लेकिन जिसका जरूरत पहले है दिदी से पूछ के उसीज को पैसे दिलवाना उस्तिदी को दिलवाना यही आपका दायत बनता है अगर इससे भी आप लोग को बहतर जानकारी चाहिए तो मेरे बैब साइट का नीचे इस वीडियो के डिश्क्रिस्मन में लिंक दिया गया है www.harisankarkma.in और वहाँ पर जाके आप लोग सर्च करे उस वेब साइट को विजिट करे फेस्बुक पेज को लाइक करे और फोलो करे और मैं आप लोगों से इस वीडियो में यही तक मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद